नमस्ते। आज मैं सिर्फ पाँच मिनट के लिए कुछ कहना चाहता हूँ। I want to give a small message पाँच मिनट के लिए। ये बहुत अलग रकम का सिचुएशन है, लेकिन मेरे दिल में पिछले एक हफ्ते से बहुत, मुझे बहुत ख़राब लग रहा है कि जब मैं देखता हूँ कि त्रिपुरा में कोई किसी का मस्जिद तोड़ता है या कोई फेसबुक में कहीं और से कुछ लिखता है या किसी के घर में आंदोलनबाजी होता है, किसी रास्ते में लोग स्लोगन्स दे रहे हैं, तो मैं एक बहुत क्लियर मैसेज सबको देना चाहता हूँ। सबसे पहला इम्पोर्टेंट मैसेज है कि ये हमारा त्रिपुरा का कल्चर नहीं है जहाँ में हम लोग क्रिश्चियन, हिंदू, मुस्लिम, बुद्धिस्ट होकर एक दूसरे से लड़े। ये लोग जो हमारा कल्चर को, हमारा स्टेट का इतिहास को तोड़ना चाहते हैं, उनको समझना चाहिए। I am warning all of you all कि आपने अगर धर्म के नाम में हमारे त्रिपुरा को तोड़ने की कोशिश की तो तिपरा मोथा का चेयरमैन प्रद्युत माणिक्य आपको ज़मीन में मिलेगा और आपको ज़मीन में आपसे टक्कर लेगा। मैं आपको वार्निंग देना चाहता हूँ कि आपने अगर धर्म के नाम में हमारे स्टेट को आपने अलग अलग तरीके से इस पर दंगा फैलाने का कोशिश किया या तोड़ने का कोशिश किया, तो मैं इसको अलाउ होने नहीं दूंगा। इस देश का संविधान हम सब के लिए है, ये देश का संविधान हम सब के लिए एक है। एक स्टेट में कोई दूसरे से ज़्यादा पावरफुल बनने का कोशिश करने से आपको हमसे जवाब मिलेगा। मैं आप लोगों को बोलना चाह रहा हूँ कि फेसबुक, सोशल मीडिया में बहुत मैसेजेस जा रहे हैं, प्रोवोकेशन जा रहे हैं। मैं आपको बोलना चाह रहा हूँ, ये रूमर्स में मत जाइए। दूसरा बात, मैंने देखा है कि त्रिपुरा का एक पॉलिटिक्स है जो बहुत अलग है, पूरे इंडिया को शायद मालूम नहीं है। यही प्रद्युत माणिक्य सीएए के खिलाफ जब लड़ रहा था, तब जब मैं कांग्रेस का प्रेसिडेंट था तो किसी ने मुझे मदद नहीं किया। सीपीएम के कोई लोग ने त्रिपुरा में एक प्रोटेस्ट नहीं किया। सीएए के टाइम ये मैं सिर्फ अपने तिपरासा के लिए लड़ रहा था, सीएए में मुसलमान नहीं थे, सिर्फ मैं लड़ रहा था और सब लोग चुप थे। आज जब त्रिपुरा में ये वायलेंस हो रहा है, जो बांग्लादेश में वायलेंस हुआ है, आज मैं नेशनल मीडिया में आपके सामने सब जगह में मैं अकेला होकर मैं प्रोटेस्ट कर रहा हूं कि ये नहीं होना चाहिए हमारे त्रिपुरा में। मुसलमान को, हिंदू को, बुद्धिस्ट को, क्रिश्चियन को सब एक होकर रहना चाहिए। लेकिन I am amazed, मुझे कभी कभी लगता है अभी तक मैंने कोई भी बड़ा नेशनल लीडर को एक स्टेटमेंट देते हुए नहीं देखा है कि हमारे जो त्रिपुरा में हो रहा है वो गलत बात है। आज लोकल कांग्रेस पार्टी चुप है, बांग्लादेश हाई कमीशन में जाकर बोल सकते हैं कुछ भी, लेकिन जब आज जो हो रहा है त्रिपुरा में, जहाँ में किसी का मस्जिद तोड़ा गया, कहीं में स्लोगनियरिंग हो रहा है, तो कांग्रेस पार्टी क्यों चुप है आज? सीपीएम क्यों चुप है? सुष्मिता ने शायद स्टेटमेंट दिया, लेकिन तृणमूल क्यों चुप है? बीजेपी तो, बीजेपी का तो एक लाइन ही है पहले से ही। सीएए के टाइम भी कांग्रेस क्यों चुप था? सीपीएम क्यों चुप था? आप सबको सोचना चाहिए, आपको सबको सोचना चाहिए। ये जो वोट बैंक का पॉलिटिक्स है ना, इसमें हम लोग सब फंस गए हैं। आज अगर बांग्लादेश में हिंदू को मारा गया या टारगेट किया गया, तो क्योंकि हमने यहां में मुसलमान को टारगेट किया, तो वो जो हिंदू जो टारगेट होगा बांग्लादेश से, वो कहां जाएगा? वो नॉर्थ ईस्ट में आएगा। और नॉर्थ ईस्ट में आएगा तो वो कहां रहेगा? त्रिपुरा में रहेगा, मेघालय में रहेगा, आसाम में रहेगा। तब हम लोग जो तिपरासा लोग हैं, जो इतने कम नंबर में हैं, हम लोग फिर कहां जाएंगे? फिर से और एक कॉन्फ्लिक्ट शुरू होगा। और ये वोट बैंक के राजनीति में हमारा स्टेट का नुकसान होता है। इसके लिए मैं आप सबको अपील कर रहा हूं, आप लोग सोचो, समझो और देखो, ये vote bank politics में सब पार्टीज एक ही कम्युनिटी के वोट बैंक के पीछे हैं और इसके लिए कोई आज कुछ नहीं कह रहा, सब चुप रह रहा है। मैं आपको बोलना चाहता हूं कि त्रिपुरा में हमको उन्नति के बारे में बात करना चाहिए, डेवलपमेंट के बारे में बात करना चाहिए। और मैं तिपरा मोथा के मेंबर्स को बोलना चाहता हूं कि हमारे एरिया में जहां भी हम लोग हैं, वहां में कोई किसी के खिलाफ धर्म के नाम में, मजहब के नाम में, रिलीजन के नाम में एक दूसरे के ऊपर अटैक नहीं करेगा। और अगर आप कोई कर रहा है तो आपका दायित्व बनता है कि वहां में हमारे जो भी माइनॉरिटीज हैं उनको सुरक्षा दीजिए। मैं त्रिपुरा में वायलेंस नहीं चाहता हूं और मैं आराम से बैठकर ये चीज देख भी नहीं सकता हूं। This is my clear message. I want all of you all to realize that अगर हमने यहां में माइनॉरिटीज को अटैक किया और बांग्लादेश में वो रिएक्शन हुआ और वहां में हिंदू माइनॉरिटीज को अगर अटैक किया गया, तो सब लोग त्रिपुरा वापस आएंगे और त्रिपुरा में हमारा फिर से प्रॉब्लम शुरू होगा। इसके लिए मैं आपको बोल रहा हूं कि please maintain peace, social media में र्यूमर मत कीजिए और please ensure that हमारे सब भाई लोग, बहन लोग को प्रोटेक्शन मिलता है। प्रद्योत विक्रम माणिक्य कभी कम्युनल नहीं था, ना है ना होगा। हम त्रिपुरा का भला चाहते हैं और हम रिलीजन के नाम में पॉलिटिक्स कभी नहीं करेंगे। Belaino hambai, dhanyavad, hor kaham.